और कbayए है सदुना इसी में माजूर्ट का हो रहिए यहां पर हम डेट छाथे हैं के अलगे जांट है कि अगर मैंने यह एक तारीक से start है इक जर्मी से start है तो अगर मैंने बोल दिया कि मेरा 20 जर्मी तक का ही data आना चाहिए तो 20 से ऊपर हमा realized हमादा यह आना चाहिए तो यहाँ करिसे देंगे कि if कि अगर इस date में plus one करने पर अगर वो डेट greater than हमारा end date होता है तो यहां पर blank दे दे पर 20 हमारा जो date है इस date में plus 1 करते अब इसको enter मारते हैं लेकिन मुझे पता है कि यह जो date इसको मैं change करता हूँ format अब मैं इसको अगर नीचे ड्राइग करना हूँगा, अब पहले हमारा J1 जो है, J2 हो जाएगा, लेकि J1 हमारा फिक्स है, तो इसको हमने हाँ पर फीर इसको अब फ्रीज कर दिया effort से, तो हम इसको नीचे के तरफ ड्राइग करते हैं, नीचे के तरफ अगरामा इसको आएंगे, अब इस चीद को जानिए कि यहाँ आया तो क्यों आया है, तो यहाँ पर क्या है, यहाँ पर हमारा blank सो कर रहा है, तो blank क्या है? blank text है तो यह आपका text में plus one नहीं कर पा रहा है text के अंदर plus one नहीं कर पा रहा है इसलिए error देगा इस error पहटाने के लिए हम use करेंगे formula if error का if error और if error के अंदर में हम इसको start करेंगे और bracket को close करेंगे ओके हमने बुला a2 plus one is greater than j1 और यहां पर हमने बूल दिया plus two one हो जाए हमें इस code नीचे के तरफ drag करते हैं तो देखिए यह हमारा बुलाएं को तो अब जो date डालेंगे मैंने मान लिए पंद्रा जिनवरी डाला तो मेरा पंद्रा जिनवरी 10 जिनवरी डाला हुँआ हमने लिख रखा है उसको हम अपने पंद्रा जिनवरी के साथ लिंक कर देंगे तो आपका बें start to end हो जाएगा जो date डालेंगे और जो date end में डालेंगे उसी between dates यहां पर create होगे तो भीर सिंग जी और यस्व जी मुझे लगता है एक्जाम्पल आपको समझ में आ गही होगी है यस सर्य यस सर्य थैंक यू